अश्कार दोस्तों बुदुवार की व्रत कता कुछ इस प्रकार से हैं एक समय की बात है एक फिक्टी का विवा हुए कई वर्ष बीद गए विवा के बाद उसके पत्नी एक बार अपने माईके गई भी थी तो पत्नी के माईके में रहने के कई दिनों बाद उसका पती अपनी जा सकती, इसका रविदाई नहीं हो सकती, लेकिन मैं व्यक्ति नहीं माना, अपनी पत्नी को माईके से विदा करा का अपने घर की तरफ चल दिया और रास्ते में जाते वक्त पत्नी को बहुत तेसी प्यास लगी, तो पत्नी पानी की तलाश में दोधा भटकने लगा, काफी देर के बाद जब पानी लेकर वापत लोटा, तो उसने देखा कि पत्नी के पास उसी की वेश्विशा में कोई अन्य व्यक्ति पत्नी के संग बैटका बाते करता हुआ, दिखाई दिया, अब दोनों व्यक्ति आपस में लड़ने लगे, पहले व्यक्ति ने गुस्से में अ उसके असली पती के बारे में पूछने लगे, दोनों व्यक्ति को देखका इस्त्री हैरान हो गई, कौन मेरा पती है, तो वह दूइधा में पढ़ गई, तो कि दोनों एक जैसे ही लग रहे थे, तो वह पहला व्यक्ति परिशानों का मन में कहा, कि भगवान ये कैसे आपकी लीला है, तब ये आकाश्वाने हुई कि बुद्वार के दिन पत्नी को विदा करवा कर नहीं ले जाना चाहिए था, ये सब सुनकर पहला व्यक्ति समझ गया कि यह भगवान बुद्ध की लीला है, फिर वह व्यक्ति बुद्धिदेव से प्रात्ना करने लगा, श्यमा मां पहला है, फिर पहला ही बुद्धिदेव अंतरजान हो गए, अब उस व्यक्ति को अपनी पत्नी मिल गई, तब इसे हर दिन बुद्ध हर दिन बुद्धिद्वार के दिन बगवान गणिश की पूजा करने लगे और व्रत करने लगा, ये थी आज की बुद्धिद्ध के थ हरे किजना